C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है तीसरी जमात के लिए माहौलियाती साइंस की समई दरसी किताब Aas Pass का सबक नंबर सोलह, khel-khel में, सफ़ा नंबर 101। इस सफ़े पर एक तस्वीर दी गई है जहां तीन बच्चे गली में खेल रहे हैं और एक खातून उन्हें खेलते हुए देख रही है। गली में सभी बच्चे stapu खेल रहे थे। अवंतिका भी अपनी बहन नंदिता के साथ वहीं खेल रही थी, लेकिन नंदिता को ठीक से खेलना नहीं आ रहा था। अवंतिका, अरे नंदिता सुनो, ठीक से समझ लो। ठिप्पी को पहले खाने में डालो, फिर सभी खानों में एक पैर से छलांग लगाओ। लकीर पर पैर रखोगी तो खेल से बाहर। आखिरी खाने में उछलकर वापस घूमो। वापसी में ठिप्पी ज़रूर उठाकर लाना। याद रहे, चार पाँच और सात आठ खाने में ही हम दोनों पाँव रख सकते हैं। अब दूसरे खाने में ठिप्पी डालो। इसी तरह से ही खानों में बारी-बारी ठिप्पी डालकर खेलो। सबक में कुछ मकामी खेल जैसे stapu, पिट्ठी, अष्टा चंगापे वगैरह और उनके खेलने में इस्तेमाल की गई चीज़ें मसलन ठिप्पी के नामों का जिक्र है। बच्चों से उनके मकामी नामों पर गुफ्तगू करके इस सबक को और बामानी बनाया जा सकता है। सफ़ा नंबर 102। बच्चे फिर से खेल में लग गए। चाची बहुत देर से उन्हें खेलता देख रही थीं। उनका भी खेलने को दिल चाहने लगा। जब उनसे रहा नहीं गया तो बोली, बच्चों मैं भी तुम्हारे साथ खेलूं? ये सुनकर बच्चे जोर से हंस पड़े। अवंतिका, चाची आप खेलेंगी? चाची, तुम्हें लगता है कि मुझे stapu खेलना नहीं आता? अरे तुम्हारी उम्र में तो हम कितने ही खेल खेलते थे। नंदिता, कौन-कौन से खेल चाची? चाची, एक टांग से दौड़ना, आंख मिचोली, ऊंच मांगी नीच, गुट्टे और न जाने क्या-क्या।
और कबड्डी में तो हमारी टीम दस गाँव में सबसे आगे थी। रजत, चाची, हमें तो खेलने के लिए वक्त ही नहीं मिलता। आपको खेलने के लिए इतना वक्त कहाँ से मिलता था? चाची, तुम्हें टीवी देखने से फुर्सत मिले तब ना? नंदिता, चाची, क्या चाचा भी ये सब खेल खेलते थे? चाची, पूछो मत, तुम्हारे चाचा बताते हैं कि वो सारा दिन gilli danda, kanche, लंगड़ी टांग, पिट्ठू और न जाने क्या-क्या खेलते रहते थे। पतंग उड़ाने के चक्कर में खाना तक भूल जाते थे। नंदिता, आइए खेलिए ना। चाची बच्चों के साथ खेलने लगी। अभी कुछ ही देर खेले थे कि बारिश होने लगी। सब बच्चे, उफ हो। चाची, चलो हमारे घर चलो, अंदर चलकर खेलते हैं। सफ़ा नंबर 103 इस सफ़े पर एक तस्वीर दी गई है, जिसमें एक शख्स और एक खातून शतरंज का खेल खेल रहे हैं। ये सुनकर सभी बच्चे खुश हो गए। सब बच्चे चलो चलो चाची के घर चलकर खेलते हैं। सब बच्चे चाची के घर आ गए। अंदर चाचा और फूफी शतरंज खेल रहे थे। अवंतिका, चाची क्या खेलें? रजत, घर घर खेलते हैं। कई बच्चे, हाँ हाँ हाँ, घर घर खेलते हैं। रजत, अगर हमारे पास गुड़िया होती तो हम गुड़िया से खेलते। चाची, गुड़िया चाहिए, अभी बना लेते हैं गुड़िया। चाची ने एक पुराना कपड़ा लिया और बच्चों ने चाची की मदद से गुड़िया बना ली। कुछ बच्चे कैरम बोर्ड खेलना चाहते थे और कुछ लूडो। सब अपने-अपने ग्रुप बनाकर खेलने लगे। सफ़ा नंबर 104। सबक में जिन-जिन खेलों के नाम आए हैं उनके नाम नीचे दिए गए हैं। टेबल में लिखो। उनमें से जो खेल घर के अंदर खेले जाते हैं उनके सामने घर बनाओ। घर के बाहर खेले जाने वाले खेलों के सामने पेड़ बनाओ। खेल के खेलने में अगर कुछ चीज़ों की ज़रूरत होती है तो उनके नाम भी लिखो। यहाँ एक जदूल दिया गया है जिसके चार कॉलम हैं। पहले कॉलम का उन्वान है सबक में आए खेलों के नाम।
दूसरे कॉलम में घर और पेड़ की दो छोटी तस्वीर बनाई गई हैं। तीसरे कॉलम का उन्वान है कितने खिलाड़ी। चौथे कॉलम का उन्वान है किस चीज़ की ज़रूरत। चौथे कॉलम का उन्वान है किसी चीज़ की ज़रूरत। यहाँ आपके जवाबात के लिए खाली जगह दी गई है। फहरिस्त मुकम्मल करने में कुछ बच्चों को मदद की ज़रूरत पड़ सकती है। एक दूसरे की मदद करने के लिए बच्चों की हौसला अफजाई करें। बच्चे एक दूसरे से आसानी से बहुत कुछ सीख लेते हैं। सफ़ा नंबर 105। तुम stapu से मिलता जुलता कोई खेल खेलते हो? इस खेल का क्या नाम है? खेल के खेलने के लिए ज़मीन पर जो शक्ल बनाते हो, उसकी नकल नीचे दी हुई खाली जगह में बनाओ। तुम खानदान में किसके साथ क्या खेल खेलते हो? यहाँ एक जदूल दिया गया है, जिसके दो कॉलम हैं। पहले कॉलम का उन्वान है खानदान का फर्द। दूसरे कॉलम का उन्वान है खेल का नाम। जवाब के लिए खाली जगह दी गई है। सफ़ा नंबर 106। क्या तुम अपने इलाके के किसी मशहूर खिलाड़ी का नाम जानते हो? अगर हाँ तो उनका नाम और लिखो वो किस खेल से जुड़े हुए हैं। तुम गेंद से खेलने वाले कितने खेलों का नाम जानते हो? गेंद में उनकी फहरिस्त बनाओ। सफ़े की बाईं जानिब एक गोल दायरा बनाया गया है, जिसमें चार लकीरें खींची गई हैं। यहाँ आप अपने जवाबात दर्ज कर सकते हैं। क्या तुमने सानिया मिर्ज़ा का नाम सुना है? वो भी गेंद वाला एक खेल खेलती है। मालूम करो और बताओ कौन सा खेल है। तुम्हें कौन सा खेल सबसे ज़्यादा पसंद है? अपने घर या Aas Pass के किसी बड़े से मालूम करो। जब वो छोटे बच्चे थे, तब वो क्या-क्या खेल खेलते थे। यहाँ जवाबात के लिए खाली जगह दी गई है। मशहूर मकामी खिलाड़ियों के बारे में मालूमात जमा करने से खेलों के बारे में बच्चों के इल्म में इजाफा होगा और खिलाड़ियों के तईं एहतराम को फ़रोग़ मिलेगा। सफ़ा नंबर 107। पहेली को तस्वीर से जोड़ो और खेल का नाम लिखो। इस सफ़े पर पतंग, शतरंज की कुछ मोहरे जिनमें राजा, रानी, वजीर और प्यादा की तस्वीर है। एक गेंद, सांप, सीढ़ी, kanche और ताश के कुछ पत्ते दिखाए गए हैं। रंग बिरंगी कांच की गोली, साधा निशाना, जीती भोली। बेगम बादशाह इक्का गुलाम, बावन पत्तों के खेल का नाम। राजा रानी वजीर सिपाही, सबकी आपस में हुई लड़ाई। सांप काटे तो नीचे आऊं, सीढ़ी मिले तो झट चढ़ जाऊं। बांध गले में सूत, बिन पंख मैं उड़ जाऊं। लगा लो तुम चौके छक्के, बना लोगे सौ रन पक्के। बच्चों ने कई खेल खेले होंगे, कई देखे भी होंगे, कुछ के बारे में सुना होगा, पढ़ा होगा या फिल्मों और ड्रामों में देखा होगा। उन सभी को गुफ्तगू में शामिल किया जा सकता है। सफ़ा नंबर 108 खेलने के अलावा तुम क्या-क्या करते हो? अपने काम-काज के अलावा तुम्हारे ख़ानदान के लोग और क्या करते हैं? मुंदरजा ज़ैल तस्वीरों में से वो जो कुछ करते हैं उनमें रंग भरो। खाली छोड़ी हुई जगह में जो कुछ और वो करते हैं उसकी तस्वीर बनाओ या उनके बारे में लिखो। यहाँ छह तस्वीर दी गई हैं। पहली तस्वीर में एक किताब है जिसका उन्वान है पढ़ना। दूसरी तस्वीर में एक रुमाल दिखाया गया है। इसका उन्वान है सिलाई कढ़ाई करना। तीसरी तस्वीर में एक खातून नाच रही हैं। इसका उन्वान है नाचना। चौथी तस्वीर में दो अशखास गपशप कर रहे हैं। इसका उन्वान है गपशप करना। पांचवी तस्वीर में एक बच्चा पौधे लगा रहा है। इसका उन्वान है पेड़ पौधों की देखभाल। छठी तस्वीर में एक किताब दिखाई गई है जिस पर कुछ डाक टिकट चिपके हुए हैं। इस तस्वीर का उन्वान है डाक टिकट इकट्ठा करना। यहाँ तीन खाली खाने दिए गए हैं जिसमें आप अपने जवाबात दर्ज कर सकते हैं। इसी के साथ 24 असबाक की किताब Aas Pass का सोलहवां सबक खेल खेल में यहीं ख़त्म होता है। सौती ताउन तलत खान।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान।
निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती। निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.